हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सभी pensioners के लिए जो 7th Pay Commission का जो अभी लेटेस्ट अपडेट आया है, जिसमें revision of pension, revision of pay और ग्रेच्युटी की बात की गई है। और ये जो है 7th Pay Commission के अंडर जो है कौन-कौन से जो है pensioners और गवर्नमेंट एम्प्लॉय कवर हो रहे हैं, ये जो पीसीडीए की जो वेबसाइट है वहाँ पे आप देख सकते हैं। वहाँ पे पूरा का पूरा जो है ऑफिस ऑर्डर है और वो सेम कॉपी जो है मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि अल्टीमेटली जो 7th Pay Commission की जो इम्प्लीमेंटेशन की already they have given the orders to implement it. तो we will see what all are those orders and I will show you the exact office copy. तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पॉर्टेंट अपडेट के बारे में जो कि 7th Pay Commission से रिलेटेड है और इसमें revision of pension, पे और ग्रेच्युटी की बात की गई है और किन एम्प्लॉयज़ के लिए एप्लीकेबल है वो हम जो है ऑफिस ऑर्डर में चेक करेंगे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, दिखाता हूँ मैं आपको डायरेक्ट, ये है अपडेट और इसमें आप देख सकते हैं कि implementation of government decision on the recommendation of 7th Pay Commission, revision of pay, allowance, pension, gratuity, commutation. तो ये जो है इम्प्लीमेंटेशन होने जा रहा है जो कि 7th Pay Commission के रिकमेंडेशन थी। और इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें defence civilians who have relinquished service on account of retirement between these two dates, उसमें ये सब के सब लोग, आ, शामिल होंगे, they will be beneficiaries. But ये इन डेट्स पे जो जो लोग अवेलेबल हैं उनके वो मिलेगा। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे कि, अ, a copy of letter bearing this is number जो भी है is forwarded for furnishing the desired information की जो जो लोग इस पर्टिकुलर टाइम के बीच में जिन्हों जो थे उनकी लिस्ट जो है मांगी गई है, जिससे कि उन लोगों को इसका जो revision of pension है, अलाउंस है, पे है, उसका बेनिफिट मिल सके। Immediately to this office for onward submission to office. The desired information is about the progress of revision of pay and subsequent payment of arrears and difference of leave encashment. तो ये जो 7th Pay Commission का जो ऑर्डर आया उसके बेस पे अब उन लोगों के रिकॉर्ड मांगे जा रहे हैं जो कि 1/1/2016 से 31/7/2016 के बीच में थे और उनका टोटल जो भी लीव इनकैशमेंट है, जो उनका जो है, अ, ग्रेच्युटी है, जो revision of pension है, वो उसकी, अ, डिटेल्स मांगी गई है, जिससे कि जल्दी से जल्दी इसको इम्प्लीमेंट किया जा सके।
तो दोस्तों ये था आज का important update seventh pay commission से रिलेटेड जो इम्प्लीमेंटेशन है उससे रिलेटेड। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.